महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव प्रचार के बीच कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। कांग्रेस के कदावर नेता रहे Baba Siddique के बेटे जीशान सिद्दीकी अपने पिता की राह पर चलते हुए NCP Ajit Pawar गुट में शामिल हो गए। zeeshan siddique का अजित पवार ने पार्टी में स्वागत किया। इसके अलावा NCP ने महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए बांद्रा पूर्व सीट से zeeshan siddique को पार्टी का उम्मीदवार घोषित किया। NCP में शामिल होने के बाद zeeshan siddique ने कहा कि यह मेरे और मेरे परिवार के लिए भावनात्मक दिन है। इस कठिन समय में मुझ पर विश्वास करने के लिए मैं अजित पवार, प्रफुल्ल पटेल, सुनील तटकरे का आभारी हूं। मुझे बांद्रा पूर्व से टिकट मिला है। मुझे यकीन है कि सभी लोगों के प्यार और समर्थन से मैं बांद्रा पूर्व को फिर से जरूर जीतूंगा। बता दें कि zeeshan siddique 2019 में कांग्रेस के टिकट पर विधायक बने थे। जीशान अभी तक कांग्रेस के विधायक रहे हैं। कांग्रेस ने पार्टी से उन्हें निकाल दिया था। आपको बता दें कि महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए NCP ने अपने उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट भी जारी कर दी है। लिस्ट में सात नाम हैं। इसमें zeeshan siddique के अलावा तासगांव से संजय काका पाटिल, इस्लामपुर से निशिकांत भोसले, बड़गांव शेरी से सुनील टिंगरे, शिरूर से ज्ञानेश्वर कटके और लोहा से प्रताप पाटिल को उम्मीदवार बनाया है। वहीं नवाब मलिक की बेटी सना मलिक अणु शक्ति नगर से चुनाव लड़ेंगी। बता दें कि इसी महीने की 12 अक्टूबर की रात को mumbai के बांद्रा इलाके में zeeshan siddique के कार्यालय के पास पूर्व मंत्री Baba Siddique की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। पुलिस ने इस मामले में अब तक 10 लोगों को गिरफ्तार किया है और मुख्य शूटर समेत दो अन्य आरोपियों की तलाश जारी है। पुलिस के अनुसार हत्या के पीछे के मकसद का अभी तक पता नहीं चल पाया है और विभिन्न पहलुओं की जांच की जा रही है। इसमें लॉरेंस बिश्नोई गिरोह से कथित संबंध भी शामिल हैं।